दोस्तों, अगर आप Groww app में trailing stop loss लगाना चाहते हैं तो क्या आप Groww app में trailing stop loss लगा सकते हैं या नहीं, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। देखिए, अगर आप Groww app में stop loss लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ऐड stop loss पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे कहीं भी आपको trailing stop loss का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। यहाँ पे बस आप अपना stop loss जितना पे आप लगाना चाहते हैं वो आप डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कहीं भी आपको ट्रेलिंग ऐसे लगाने का ऑप्शन नहीं, सिर्फ stop loss आप लगा सकते हैं। और अगर आपको stop loss को trail करना है तो ऐसे में आपको खुद से trail करना होगा। आप यहाँ पे ऑटोमेटिक जो सिस्टम में लगाने का ऑप्शन होता है ऑटोमेटिक एसएल trail, आपको Groww app में फ़िलहाल नहीं मिलता है। तो अगर आपको stop loss को trail करना होगा तो यहाँ पे देखिए ऑर्डर सेक्शन में आप जाएंगे तो यहाँ पे आपने जो stop loss order लगा रखा होगा ओपन ऑर्डर में यहाँ पे दिख जाएगा। इस पे क्लिक करके आपको मॉडिफाई करना होगा और stop loss के यहाँ से चेंज करके जितना रुपए पे आप करना चाहते हैं वो यहाँ पे करना होगा। जैसे मैंने पाँच सौ पैंतीस रुपये पे लगा रखा है तो हम मान लीजिए यहाँ पे पाँच सौ अड़तीस रुपये पे करना चाहते हैं तो इस तरह से करके यहाँ पे मॉडिफाई सेल कर देंगे तो यहाँ पे trail हो जाएगा। फिर मान लीजिए यहाँ पे और भी ऊपर चला गया, प्रॉफिट हो रहा है, तो हम चाहेंगे कि जितना पे मैंने बाई किया है उतना पे अगर सेल लगाना तो वो कर सकते हैं। जब प्रॉफिट होने लगेगा तो फिर से यहाँ पे हम जाके फिर मॉडिफाई करके यहाँ पे हमें चेंज करना होगा। तो इस तरह से यहाँ पे आप मैनुअली खुद से आपको stop loss को trail करना होगा। ऑटोमेटिक यहाँ पे सिस्टम में trail करने का ऑप्शन Groww app में नहीं है। और अगर आप सिस्टम में trailing stop loss लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आप Angel One, Zerodha, Upstox के सब एप्लीकेशन में आपको अवेलेबल है, उनमें आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो लाइक करिए इस वीडियो को, चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।